आज मैं बनाने जा रही हूँ विच पोहा कटलेट जिसके लिए उबलेवे आलू में भीगेवे पोहा, बारीक कटा, शिमला मिर्च, प्याज, हरा धनिया, हरी मिर्च, गर्म मसाला, चाट मसाला, स्वात के अनुसार नमक और थोड़ी सी कुटी वी लाल मिर्च अब सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अच्छे से मिक्स करने के बाद हमारा मिक्स्चर रेडी हो चुका है, अब क्या करेंगे कि हाथों की मदद से छोटी छोटे बाल्स ले लेंगे और उसे कटलेट का शेप दे देंगे, ये इतना मज़ेदार लगता है खाने में, आप एक बार इसे ट्राइ करेंगे ना, तो हब हमेशा ऐसे खाएंगे, बिल्कुल बाहर से क्रिस्पी क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट रहता है ये, पर इसका जो टेस्ट है वह बहुत अच्छा आता है, अब एक बरतन में कॉन फ्लॉर नमक थोड़ा था औरे ग्यानो, उसमे पानी डाल कर अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अब बनाए हुए कटलेट को एक एक करके, हमने जो कॉन फ्लॉर की सलरी बनाई थी, उसमें डिप करेंगे, और फिर इधर से ब्रेट क्रम्स के ऊपर कोट करेंगे, अच्छे से, ब्रेट क्रम्स चारु तरफ से लग चुके हैं, और सारे कटलेट इस तरह से रेडी हो गए हैं, अब तेल को गर्म करेंगे, तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा, तो एक एक करके कटलेट को डाल दीजे, और क्या है ना कि फ्लेम जादा हाई नहीं रखनी है, मेडियम फ्लेम पर आप अगर इसे फ्राइ करेंगे, तो अंद पलट देंगे, पलट कर भी लगबख कुछ दिरी से फ्राइ कर लेंगे, गोल्डन ब्राउन होने तक, और एक की करके फिर से निकाल लीजे, बारिश की मौसम में शाम के नास्ते के लिए बेस्ट आप्शन है, तो आप भी ज़रूर ट्राइ कीजिए, वेच पोहा कटलेट बहुत मज़ेदार बनते हैं, थैंक्स फर वाचिंग